दोस्तों, इससे पहले हम लगभग जो है हमारी शिक्षा मनोविज्ञान मनोविज्ञान के संबंध में कई सारी बातें हमने पढ़ी है जो हमारे एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण हैं और हमारे एग्ज़ाम में कई बार प्रश्न यहाँ से बनते भी हैं। आज हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है जिसके बारे में चर्चा करेंगे। दोस्तों, इस टॉपिक का नाम होगा मनोविज्ञान के सम्प्रदाय, Schools of Psychology. दोस्तों, मनोविज्ञान के जो संप्रदाय हैं बहुत सारे हैं, परंतु बहुत सारे होने का मतलब ये नहीं कि हमें सभी पढ़ने हैं। हमें नॉलेज तो सबका होना चाहिए जहाँ तक मेरा मानना है, परंतु जो इम्पोर्टेंट स्कूल्स हैं, संप्रदाय हैं, जहाँ से हमारे एग्जाम में कई बार क्वेश्चंस बन चुके हैं और इन फ्यूचर बनने की संभावनाएं बनी रहती है, उनके बारे में ज़रूर हमें आज चर्चा कर लेनी चाहिए। तो चलो दोस्तों, आपका स्वागत है और पढ़ते हैं आज मनोविज्ञान के संप्रदाय। पहला जो हमारा संप्रदाय आता है उसका नाम है संरचनावाद या अस्तित्ववाद, जिसको हम इंग्लिश में स्ट्रक्चरलिज्म कहते हैं। दोस्तों, ये संरचनावाद सबसे पहले इसलिए लिया गया क्योंकि जो संप्रदाय हैं, इन सभी संप्रदायों में से सबसे प्राचीन संप्रदाय संरचनावाद को माना जाता है। दोस्तों, संरचनावाद जो संप्रदाय है, इसकी स्थापना 1892 में मानी गई, मतलब की गई थी, परंतु कई सारे लोग, जैसे कि हमें पता है कि संरचनावाद की स्थापना या प्रतिपादक हैं तो विलियम वुन्ट का नाम मुख्य आता है, और विलियम वुन्ट के जो सहयोगी थे इसमें वुन्ट के शिष्य टीचनर थे। तो दोस्तों, कई जगह 1879 भी माना जाता है सही, लेकिन ध्यान रखना वो 1879 में प्रयोगशाला की स्थापना की गई थी, जबकि इस संप्रदाय की स्थापना अठारह सौ बानवे में विलियम वुन्ट के द्वारा की गई। कई सारी बुक्स में, मार्केट की गाइड में आपको हो सकता है मिल जाए कि संरचनावाद के मुख्य प्रवर्तक टीचनर थे, जबकि ऐसा नहीं है, ये इनके सहयोगी के रूप में थे और विलियम वुन्ट जर्मनी के रहने वाले थे। तो प्रश्न अगर बन जाए कि संरचनावाद की स्थापना कहाँ पर हुई, तो जर्मनी में हुई। आगे जो मुख्य बात है इस संप्रदाय की वो है ये है कि मनोविज्ञान की जो विषय वस्तु है चेतना है। ध्यान देना दोस्तों, मनोविज्ञान की विषय वस्तु किसे माना गया है? चेतना को। किसमें? संरचनावाद में। किसमें? संरचनावाद में। जबकि व्यवहारवाद चेतना को नहीं मानता है, वो आत्मा को मानता है, मानसिक क्रियाओं को मानता है। इसलिए मन मस्तिष्क की संरचना में चेतना को महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है। जो मन मस्तिष्क की जो संरचना होती है दोस्तों, इसमें संरचनावाद चेतना को महत्वपूर्ण स्थान देता है तथा मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान कहा। पता है आप सभी को। तो मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान कौन से संप्रदाय ने कहा? किस कौन से ने? संरचनावाद ने।
दोस्तों, चेतना के तत्व है, तो यहाँ पर चेतना के जो तत्व हैं तीन, संवेदना, भाव या अनुराग, प्रतिबिंब या प्रतीक। अब यहाँ पर एक प्रश्न ये बन सकता है आपके कि जो विलियम वुन्ट है उन्होंने चेतना के कितने तत्व बताए हैं, तो उनके अनुसार तो दो ही तत्व हैं, संवेदना और भाव। परंतु जो टीचनर है उन्होंने तीसरा तत्व प्रतिबिंब भी जोड़ दिया। तो ध्यान रखना, अगर नॉर्मल प्रश्न आ जाए चेतना, चेतना के कितने तत्व हैं, तीन, संवेदना, भाव और प्रतिबिंब। यदि विलियम वुन्ट के अनुसार आ जाए तो दो, संवेदना या भाव, और टीचनर के अनुसार तो प्रतिबिंब। किस, कौन सा तत्व जोड़ा चेतना का टीचनर ने? प्रतिबिंब या प्रतीक। ओके दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। यह संप्रदाय अंतःनिरीक्षण विधि या जिसे हम अंतर्निरीक्षण विधि भी कहते हैं, वह वैज्ञानिक जो उपागम है उन पर बल देता है। आप सभी को बता देता हूं दोस्तों, वैज्ञानिक उपागमों का बल इसलिए दिया जाता है क्योंकि विलियम वुन्ट के द्वारा मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला की स्थापना की गई थी, अर्थात वैज्ञानिक तरीके से जो मनोविज्ञान को आगे बढ़ाने का श्रेय जाता है वो विलियम वुन्ट को जाता है, इसलिए इसमें वैज्ञानिक उपागमों पर बल दिया गया है। चेतना की विशेषताएं, चेतना की जो विशेषताएं हैं, गुण है, तीव्रता है, स्पष्टता है, अवधि है। ये चार विशेषताएं इनकी मानी जाती है, जिसमें अगर प्रश्न बन जाए विलियम वुन्ट के अनुसार कितनी विशेषताएं, तो दो हैं, गुण और तीव्रता। जब टीचनर ने बाद में दो और ऐड कर दी, स्पष्टता और अवधि, और कितनी हो गई टोटल फोर। तो विलियम वुन्ट के अनुसार दो एवं टीचनर के अनुसार चार, और नॉर्मली आ जाए चेतना की विशेषताएं चार। दूसरी बात, जो प्रायोगिक मनोविज्ञान है, आपने पढ़ा एक प्रायोगिक मनोविज्ञान के जनक विलियम वुन्ट को कहा जाता है। तो प्रायोगिक मनोविज्ञान की जो उत्पत्ति है कौन से संप्रदाय से मानी जाती है? संरचनावाद से मानी जाती है दोस्तों। तो ये तो महत्वपूर्ण पॉइंट है। देखो, संरचनावाद इतना सा नहीं है, संरचनावाद बहुत बड़ा है, परंतु हमें हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये चीजें देखनी है। उसके बाद हमारा आता है दूसरा संप्रदाय, कार्यात्मवादी या परकार्यवादी संप्रदाय, जिसे इंग्लिश में फंक्शनलिज्म या फंक्शनलिस्ट कहते हैं। एग्जाम में यहाँ से भी प्रश्न बनते हैं दोस्तों, वो प्रश्न महत्वपूर्ण होते हैं चाहे कहीं से भी बने, हमें प्रश्न आना चाहिए, हमारे एग्जाम में सिलेक्शन होना चाहिए। That is important. It's not important the question from where the question is coming, the important thing is that you have to get selected in the exam. कार्यात्मवादी या प्रकार्यवादी जो संप्रदाय है उसके प्रति-, प्रतिपादक विलियम जेम्स को माना जाता है। और विलियम जेम्स कहाँ के रहने वाले थे? कहाँ के? अमेरिका के। और कहाँ स्टडी की इन्होंने? हार्वर्ड विश्वविद्यालय अमेरिका में। और इस संप्रदाय की स्थापना अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में शिकागो विश्वविद्यालय में की गई थी।
अगर इसके समर्थकों की बात की जाए या इसके डेवलपमेंट की बात की जाए तो उसमें जॉन डीवी का नाम, जेम्स एंजिल का नाम एंड थॉर्नडाइक का नाम प्रमुख है। जॉन डीवी एक दार्शनिक थे। जॉन डीवी को प्रथम शिक्षाविद भी माना जाता है दोस्तों। ये चेतना के कार्यों, मन एवं व्यवहार के कार्यों का अध्ययन करता है। ध्यान देना दोस्तों, चेतना के कार्य, जबकि संरचनावाद चेतना पर ध्यान देता है, चेतना के अध्ययन पर ध्यान देता है, जबकि चेतना की संरचना पर ध्यान देना देता है, जबकि ये चेतना के कार्यों पर, मन एवं व्यवहार के कार्यों का अध्ययन करता है। ध्यान देना, चेतना के कार्य और मन एवं व्यवहार के कार्य पर ध्यान देता है। यह मस्तिष्क की संरचना क्या है, कि मस्तिष्क कैसा है, इस प्रश्न पर जोर देता है, परंतु मस्तिष्क क्या करता है और कैसे करता है इस पर जोर नहीं देता है। ध्यान देना, इसकी मस्तिष्क की संरचना पर जोर देता है। चेतना के स्थान पर मानसिक क्रियाओं पर बल दिया गया है। ध्यान देना दोस्तों, इस संप्रदाय में चेतना पर नहीं, मानसिक क्रियाओं पर बल दिया गया है। यह अंतःनिरीक्षण व करके सीखना विधि पर बल देता है। करके सीखना विधि, लर्निंग बाय डूइंग, करके सीखना किसकी देन है? जॉन डीवी की देन है। अगली बात जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, जो कि प्रकार्यवाद संप्रदाय से जुड़ी हुई है, सीखने में व्यक्तिगत विभिन्नता। ध्यान देना दोस्तों, इस संप्रदाय में कौन कौन सी बातें आती है? व्यक्तिगत विभिन्नता, बुद्धि परीक्षण, अभिप्रेरणा, अभ्यास व अर्थपूर्णता सहित समस्त मनोवैज्ञानिक उपागमों पर बल दिया गया है। ध्यान देना दोस्तों, व्यक्तिगत विभिन्नता, बुद्धि परीक्षण, अभिप्रेरणा, अभ्यास पर कौन सा संप्रदाय जोर देता है? प्रकार्यवादी संप्रदाय। कार्यात्मवादी संप्रदाय की उत्पत्ति संरचनावाद के वर्णनात्मक व विश्लेषणात्मक उपागम के विरोध में हुई। अर्थात ये संरचनावाद का विरोध करने वाला संप्रदाय कौन सा है? प्रकार्यात्मकवादी संप्रदाय। हमने पढ़ा था कि चेतना के स्थान पर मानसिक क्रियाओं पर जोर देता है, अर्थात मानसिक क्रिया व अनुकूल व्यवहार के अध्ययन पर बल देता है। यह आयु के अनुसार पाठ्यक्रम निर्माण पर बल देता है। दोस्तों ध्यान रखना, आयु के अनुसार पाठ्यक्रम निर्माण पर कौन सा संप्रदाय बल जोर देता है? प्रकार्य कार्यात्मकवादी। यह संप्रदाय साहचर्य के नियम पर बल देता है। कौन किस पर? साहचर्य के नियम पर बल देता है। इसका उद्देश्य उन कारकों का पता लगाना है जो व्यक्ति को कार्य करने के लिए प्रेरणा प्रदान करते हैं। ध्यान देना, इस संप्रदाय का उद्देश्य क्या है? उन कारकों का पता लगाना जो व्यक्ति को कार्य करने की प्रेरणा प्रदान करते हैं। जॉन डीवी को प्रथम शिक्षाविद माना जाता है। इन्होंने करके सीखना सिद्धांत पर बल दिया। ये ध्यान रखना, ये प्रश्न एग्जाम में आ चुके हैं।
हमने अभी पढ़ा संरचनावाद, प्रकार्यवाद, अब हम पढ़ेंगे व्यवहारवाद। 99% हर एग्जाम में यहाँ से प्रश्न बनता है और आपके लिए भी इम्पोर्टेंट है। दोस्तों व्यवहारवाद जो है, जिसे बिहेवियरिज्म के नाम से भी जाना जाता है, इसके प्रतिपादक जेबी वाटसन है। जेबी वाटसन जो कि जॉन हॉपकिंस विश्वविद्यालय अमेरिका में इस संप्रदाय की स्थापना की। इनकी जो पुस्तक है, फेमस पुस्तक जो कि एग्जाम में कई बार पूछी जा चुकी है, व्यवहारवाद या फिर बिहेवियरिज्म। ध्यान देना दोस्तों, एग्जाम में दो प्रश्न जो आते हैं वो पुस्तक से रिलेटेड आते हैं, बुक्स से रिलेटेड आते हैं। वैसे मैं जहाँ जहाँ बुक्स की जरूरत पड़ रही है मैं आपको बताता जा रहा हूँ, पर in the last, in the ending of the whole syllabus I will give you a list of all the books and writers. मैं जब Psychology के लेक्चर्स कंप्लीट हो चुके होंगे तो उस समय अंत समय में आपको एक लेक्चर बनाकर दूंगा जिसमें सभी बुक्स आ जाएंगी Psychology से रिलेटेड, जहां से हमारे एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। यह संप्रदाय संरचनावाद और प्रकार्यवाद के पूर्णतः विपरीत है। ध्यान देना दोस्तों, स्ट्रक्चरलिज्म एंड फंक्शनलिज्म दोनों के विपरीत बिहेवियरिज्म। ओके, एक और चीज ध्यान रखना, व्यवहारवाद के जनक, ध्यान देना, व्यवहारवाद के जनक जेबी वाटसन, व्यवहारवाद के जनक जेबी वाटसन, परंतु मौलिक व्यवहारवादी B F स्किनर। ये प्रश्न ध्यान रखना, फर्स्ट ग्रेड में आ चुका है। व्यवहारवाद के जनक तो कई बार आता है वाटसन, जबकि मौलिक व्यवहारवादी B F स्किनर। इस संप्रदाय के अनुसार प्रत्येक तरह का व्यवहार सिखाया जा सकता है। अगर आपको पता हो तो इस वाटसन ने एक परिभाषा दी है, मुझे कोई सा भी बालक दे दो, मुझे कोई सा भी बालक दे दो, मैं उसे वैसा बना सकता हूं जैसा मैं चाहूं। अर्थात प्रत्येक तरह का व्यवहार सिखाता है यह व्यवहारवाद। निरीक्षण व अवलोकन विधि इससे संबंधित है। ध्यान देना, प्रकार्यवाद करके सीखना, और जो पहला था हमारा संरचनावाद अंतर्निरीक्षण, जबकि ये निरीक्षण और अवलोकन से संबंधित है। यह अंतर्निरीक्षण विधि व चेतना के अध्ययन का विरोध करता है। ध्यान देना दोस्तों, वाटसन ने संवेगों को जन्मजात बताया। ध्यान देना, वाटसन कहते हैं कि संवेग जन्मजात होते हैं। स्किनर, गुथरी, हल और पर को परवर्ती व्यवहारवादी कहा गया है। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है दोस्तों, परवर्ती व्यवहारवादी किसे कहा गया है? Skinner, Guthrie, Hull, Skinner, Guthrie, Hull. एक और इंपॉर्टेंट बात यह आ जाती है, दंड या अप्रिय, दंड या अप्रिय अनुभवों के स्थान पर पुरस्कार का प्रयोग। ध्यान देना दोस्तों, जो बालक होता है, बालक को जो पुनर्बलन दिया जाता है तो कई सारे शिक्षक या कोई व्यक्ति, अन्य व्यक्ति बालक को दंड या अप्रिय अनुभव देता है, अर्थात कहने का मतलब डांट देता है, हो सकता है उसको मुर्गा बना सकता है, हो सकता है उसको पीट सकता है। उसके स्थान पर यह कहते हैं कि अगर बालक कोई चीज़, देखो बालक ने कुछ अच्छा बताया तो उसको पुरस्कार दीजिए, नहीं बताया तब भी उसको शाबाशी दीजिए, उसकी कोशिश की सराहना कर कीजिए, व्यवहारवाद कहता है। और यह जो सिद्धांत है, इसी सॉरी यह जो संप्रदाय है, इसी संप्रदाय के आधार पर एक नया सिद्धांत हमारे सामने अधिगम का सामने आएगा, जिसका नाम होगा उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत, जिसे हम आगे चल करके किसमें पढ़ेंगे, अधिगम के टॉपिक में पढ़ेंगे। अगला जो संप्रदाय है हमारे लिए गेस्टाल्टवाद। गेस्टाल्टवाद जो है, इससे भी हमारे एग्जाम में कई बार प्रश्न आते हैं। देखो ये जो संप्रदाय हम पढ़ रहे हैं ना, एक एक संप्रदाय इंपॉर्टेंट है, ऐसा कोई सा भी संप्रदाय नहीं है जिसमें से एग्जाम में प्रश्न नहीं पूछे गए हों, उन आने वाले समय में नहीं पूछे जाएंगे। तो ध्यान देना दोस्तों, गेस्टाल्टवाद के जो प्रतिपादक हैं वर्दीमर, कोफका, कोहलर और कर्ट लेविन, ये चारों के नाम आते हैं, जिसमें वर्दीमर, कोफका, कोहलर का एक साथ नाम आप लोगों ने पढ़ा होगा। परंतु सपोज चारों के चारों चार ऑप्शन में आ जाए और प्रश्न बन जाए कि गेस्टाल्टवाद के प्रमुख प्रतिपादक हैं, तो प्रमुख है मैक्स वर्दीमर, फिर ये सहयोगी के रूप में आता है कोफकर, कोहलर और कर्ट लेविन। ध्यान देना दोस्तों, ज़्यादातर हम वर्दीमर, कोफका और कोहलर का नाम ही गेस्टाल्टवादियों में पढ़ते हैं। ऐसा क्यों? लेविन का नाम बहुत कम पढ़ते हैं। तो ऐसा इसलिए क्योंकि 1912 में गेस्टाल्टवाद की स्थापना की, परंतु 1917 में जब मैं आपको आगे चल करके गेस्टाल्टवाद थ्योरी पढ़ाऊंगा, पूरा सिद्धांत और क्षेत्रवादी सिद्धांत पढ़ाऊंगा, तो वहां चर्चा करूंगा इस कहानी की। तो 1917 में कर्ट लेविन ने गेस्टाल्टवाद को छोड़ करके इससे ही जुड़ा हुआ एक नया नया सिद्धांत दिया, क्षेत्रवादी सिद्धांत। तो ये 1917 में अलग हो जाते हैं, जबकि वर्दीमर, कोहलर और कोफका तीनों साथ रहते हैं। तो प्रमुख प्रतिपादक मैक्स वर्दीमर। इसकी जो मुख्य जो उक्ति है, सुक्ति कहिए, शिक्षण सूत्र कहिए, मुख्य पॉइंट कहिए, वो ये है कि ये पूर्ण से अंश की ओर पर बल देता है। ध्यान देना, पूर्ण से अंश की ओर पर बल देता है गेस्टाल्टवाद। एक और चीज, गेस्टाल्ट जो शब्द है, गेस्टाल्ट शब्द जर्मन भाषा का शब्द है, और इस गेस्टाल्ट शब्द का जो हिंदी रूपांतरण है वह है समग्र, अर्थात गेस्टाल्ट का मतलब होता है समग्र। तो इसीलिए यह संप्रदाय समग्र पर जोर देता है कि कोई भी चीज पढ़ाओ तो पूरी बताओ, समग्र बताओ, होल पर जोर देता है। यह प्रत्यक्षीकरण व अनुभवों पर जोर देता है। प्रत्यक्षीकरण मतलब जो भी चीज है अगर इसने देखा नहीं है, मतलब कल्पना पर नहीं चलता है, अनुमान पर नहीं चलता है, यह प्रत्यक्षीकरण पर चलता है, यह अनुभवों पर जोर देता है।
मानसिक प्रक्रिया के संगठन, सीखना, चिंतन व स्मृति पर बल देता है। जो मैथमेटिक्स गणित का अध्ययन होता है ना, वो गेस्टाल्टवाद के अंतर्गत ही आता है। अब मुख्य बात आ जाती है वर्दीमर की पुस्तक, कोफका की पुस्तक, जो हमारे लिए इम्पोर्टेंट पॉइंट है। तो वर्दीमर की जो पुस्तक है उसका नाम है प्रोडक्टिव थिंकिंग। क्या नाम है? प्रोडक्टिव थिंकिंग। इंग्लिश में बोले तो, सॉरी, हिंदी में बोले तो आभासी गति अध्ययन। वहीं कोफका ने एक पुस्तक लिखी जिसका नाम है perception in introduction to Gestalt theory. Perception in introduction to Gestalt theory. तो ये जो दोनों पुस्तकें हैं दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Productive thinking Wertheimer, perception in introduction to Gestalt theory Koffka की। एक जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट हम गेस्टाल्टवाद में पढ़ते हैं वो ये है कि स्मृति जो है वो गत्यात्मक प्रक्रिया मानते हैं। स्मृति मतलब स्मृति गत्यात्मक है, अर्थात डायनेमिक, हमेशा गतिशील है स्मृति। यह परिवर्तन प्रत्यक्षात्मक संगठन के कारण होता है। और ये गति किस वजह से होती है? प्रत्यक्षात्मक संगठन का मतलब जैसे जैसे आप अनुभव प्राप्त करते जाएंगे वैसे वैसे आपकी स्मृति बढ़ती जाती है। इस प्रकार ये गेस्टाल्टवाद कंप्लीट हुआ। अगला जो संप्रदाय होगा हमारा वो होगा मनोविश्लेषणवाद सिद्धांत। मनोविश्लेषणवाद सिद्धांत भी एग्जाम से छूटा नहीं है दोस्तों। क्यों? क्योंकि इससे भी एग्जाम में प्रश्न बनते हैं। आगे चल करके हम मनोविश्लेषणवाद के बारे में और डिटेल से जानकारी प्राप्त करेंगे, इसका सिद्धांत पढ़ेंगे पूरा सिगमंड फ्रायड का। क्यों? क्योंकि मनोविश्लेषणवाद के जनक कौन है या इसके प्रतिपादक कौन है? तो सिगमंड फ्रायड। कब? 1900 में। कहाँ पर? वियना, ऑस्ट्रिया में। अब सबसे मुख्य बात इस संप्रदाय की ये आती है कि जो जितने भी संप्रदाय हम पढ़ते हैं सबकी उत्पत्ति कहीं ना कहीं शैक्षणिक संस्थानों में हुई, विश्वविद्यालयों में हुई, परंतु इस संप्रदाय की जो उत्पत्ति है, चूंकि यह दर्शन शास्त्री नहीं थे, सिगमंड फ्रायड एक शरीर शास्त्री थे, तो नैदानिक परिसर अर्थात अस्पताल में इसकी उत्पत्ति हुई। यह दर्शन शास्त्र से उत्पन्न नहीं हुआ। आई ना बात सामने? ध्यान देखना दोस्तों, एक ऐसा संप्रदाय जो दर्शन शास्त्र से उत्पन्न होकर चिकित्सा शास्त्र से उत्पन्न हुआ, मनोविश्लेषणवाद दर्शन शास्त्र से उत्पन्न होकर चिकित्सा शास्त्र से उत्पन्न हुआ मानते हैं। इसमें मन मस्तिष्क के आधार पर चेतना का विश्लेषण किया जाता है। ये line as it is exam में आती है। मन मस्तिष्क के आधार पर चेतना का विश्लेषण मनोविश्लेषणवाद, मन मस्तिष्क के आधार पर चेतना का विश्लेषण मनोविश्लेषणवाद। वहीं पर यह पाठ्यक्रम जो तैयार करता है तो ये कहते हैं कि बाल केंद्रित पाठ्यक्रम होना चाहिए और अधिगम की प्रक्रिया में बालक को स्वतंत्र रखने पर बल देता है। कहने का मतलब है कि जो अधिगम की प्रोसेस है वह बालक को स्वतंत्र होकर के करने देना चाहिए, उसको किसी नियंत्रण में नहीं रखना चाहिए। इसमें मन के बारे में चर्चा करेंगे, चेतन, अचेतन और अर्धचेतन जो मन है आगे चल करके मनोविश्लेषणवाद सिद्धांत पढ़ेंगे तो वहाँ इसके बारे में डिटेल से अध्ययन करेंगे। वहीं पर इड, ईगो, सुपर ईगो, इसके बारे में भी आगे चल करके डिटेल से अध्ययन करेंगे। वहीं फ्राइड एक महत्वपूर्ण परिभाषा देते हैं या एक लाइन कहते हैं, सभी जीवन का लक्ष्य मृत्यु है। अर्थात हर व्यक्ति का जो जीवन का जो लक्ष्य होता है उसका लक्ष्य क्या होता है? मृत्यु है। क्योंकि मृत्यु से बढ़कर दूसरा लक्ष्य हो ही नहीं सकता। हमारे जीवन में कई सारे लक्ष्य हम चुनते हैं, कई सारे सपने हम देखते हैं, परंतु जरूरी नहीं कि वो पूरे होते हैं। परंतु हमारा जो लक्ष्य होता है, जो हमें हमेशा प्राप्त होता है, नहीं चाहते हुए भी, आप नहीं चाहोगे ना तब भी आपको मिलेगा, वो होगा मृत्यु। ऐसा कौन कहते हैं? सिगमंड फ्रायड कहते हैं। तो दोस्तों ये मनोविश्लेषणवाद, मनोविश्लेषणवाद में ही हम एक और सिद्धांत पढ़ेंगे जिसे हम साइकोसेक्सुअल थ्योरी कहते हैं, तो वह भी आगे चल करके पढ़ेंगे। अब हम बात करते हैं एक और महत्वपूर्ण सिद्धांत की, जिसका नाम है प्रेरकीय या प्रयोजनवादी सिद्धांत, जिसको इंग्लिश में हॉर्मिक स्कूल भी कहा गया है, है ना। प्रेरकीय या प्रयोजनवादी संप्रदाय, प्रेरकीय या प्रयोजनवादी जो संप्रदाय है दोस्तों, इसके प्रतिपादक कौन है? विलियम मैकडूगल। विलियम मैकडूगल जो व्यवहारवादी है, इंग्लैंड में इसकी स्थापना हुई। जो एक शब्द है हॉर्मिक शब्द, हॉर्मिक शब्द इंग्लिश का तो है, परंतु इस शब्द की उत्पत्ति ग्रीक भाषा के हार्ले शब्द से हुई है। हार्ले कौन से शब्द से? हार्ले। और इस हार्ले शब्द का जो अर्थ होता है वह होता है आवेग, प्रवृत्ति व प्रेरणा। यह बात करता है चौदह मूल प्रवृत्तियों की। ये जो संप्रदाय है प्रेरकीय संप्रदाय विलियम मैकडूगल का, जिन्होंने चौदह मूल प्रवृत्तियां बताई है, तो ये चौदह मूल प्रवृत्तियों पर जोर देता है। यह आत्मसम्मान पर भी जोर देता है, बल देता है। वहीं उद्देश्यपूर्ण क्रिया पर भी बल देता है। ध्यान देना, चौदह मूल प्रवृत्तियां, आत्मसम्मान और उद्देश्यपूर्ण क्रिया पर जोर देने वाला संप्रदाय प्रेरकीय या प्रयोजनवादी संप्रदाय। अब इसमें जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, मैकडूगल की कुछ पुस्तकें हैं, जैसे इंट्रोडक्शन टू सोशल साइकोलॉजी जो 1912 में पब्लिश हुई, फिजियोलॉजिकल साइकोलॉजी 1905 में पब्लिश हुई, बॉडी एंड माइंड 1911 में पब्लिश हुई, psychology the study of behaviour 1926 में पब्लिश हुई, आउटलाइन साइकोलॉजी जिसमें चेतना शब्द की निंदा की गई 1923 में पब्लिश्ड हुई। इंपॉर्टेंट बुक्स है दोस्तों, आप सभी को ये याद कर लेनी चाहिए। अगला पॉइंट इसका जो इंपॉर्टेंट है हमारे लिए वो ये है, वैसे अभी तक एग्जाम में मैंने देखा नहीं, परंतु हो सकता है कभी भी एग्जाम में आ सकता है कि मैकडूगल ने लेमार्क के जो अर्जित गुणों का सिद्धांत है, लेमार्क ने एक अर्जित गुणों का जो संक्रमण के नियम दिया था उसकी पुष्टि अर्थात उसको सिद्ध करने का प्रयास मैकडूगल ने किया, जिसमें उन्होंने चौबीस जो चूहा जो होता है ना, चूहे की लगातार चौबीस पीढ़ियों पर प्रयोग किया और इस सिद्धांत को सिद्ध किया। इसके अनुसार प्रत्येक कार्य के पीछे कोई न कोई कार्य अथवा प्रयोजन अवश्य होता है। दोस्तों, हम जो कोई भी कार्य करते हैं, जैसे आज मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, तो इसके पीछे भी कोई प्रयोजन होगा। आप पढ़ रहे हैं तो उसके पीछे भी कोई प्रयोजन होगा। अर्थात जीवन में जो कुछ भी हम कार्य करते हैं तो हर कार्य के पीछे कोई ना कोई प्रयोजन जरूर होता है, जिससे मूल रूप से हमारा आत्मसम्मान छुपा रहता है। हम कोई भी कार्य करते हैं हमारे जीवन में तो उसके पीछे एक प्रयोजन होता है, और वह प्रयोजन होता है आत्मसम्मान, और वही आत्मसम्मान हमें कार्य करने की प्रेरणा देता है। आप तैयारी कर रहे हो कि मुझे सर्विस लग जाए, सर्विस में आत्मसम्मान मिलता है, सेल्फ रेस्पेक्ट मिलती है। मैं पढ़ाता हूँ, मुझे सेल्फ रेस्पेक्ट मिलती है, इसीलिए यही प्रेरणा हमें कार्य करने में सहयोगी सिद्ध होती है। इसी संप्रदाय को कार्य कारण संबंधों का संप्रदाय भी कहते हैं। कार्य कारण संबंध अभी इस लाइन में पढ़ा कि किसी भी कार्य के पीछे कोई ना कोई प्रयोजन होता है और वह प्रयोजन आत्मसम्मान में निहित होता है, और आत्मसम्मान की ही जो कार्य आत्मसम्मान से जोड़ करके हम कार्य करते हैं तो वह हमें प्रेरणा देता है। यही कार्य कारण संबंध है, इसीलिए इसे कार्य कारण संबंधों का संप्रदाय भी कहते हैं। प्रत्येक व्यक्ति में प्रयोजनात्मक व्यवहार होता है। प्रयोजनात्मक व्यवहार का मतलब होता है मूल प्रवृत्तियों वाला व्यवहार, अर्थात जन्मजात व्यवहार हर व्यक्ति में होता है। दोस्तों, ये प्रेरकीय और प्रयोजनवादी संप्रदाय हो गया। आज का हमारा जो अंतिम संप्रदाय जिसे हम पढ़ेंगे वह है साहचर्यवाद, जिसे हम एसोसिएटिव स्कूल भी कहेंगे। साहचर्यवाद जो संप्रदाय है दोस्तों, वह इसके प्रतिपादक है जॉन लॉक। जॉन लॉक बहुत ही महत्वपूर्ण दार्शनिक हैं और जिसे हमें पढ़ना भी चाहिए। मेरा मानना है कि आप सभी को पढ़ना चाहिए अगर आगे चल करके आप विद्वान बनना चाहते हैं तो। बाकी चलो चलते हैं हमारे मेन मुख्य बात को पढ़ते हैं। आत्मज्ञान पर विशेष बल देते हैं साहब जॉन लॉक। साहचर्यवाद में किस पर अधिक जोर देते हैं? आत्मज्ञान के ऊपर। और वो कहते हैं यदि व्यक्ति को आत्मज्ञान हो जाता है तो वह प्रत्येक परिस्थिति में साहचर्य स्थापित कर सफल हो जाता है। आत्मज्ञान अगर किसी भी व्यक्ति को हो जाएगा तो वह कोई सी भी परिस्थिति उसके सामने बन जाए उसमें साहचर्य स्थापित करके सफल हो जाएगा, अर्थात असफलता का भय समाप्त हो जाता है। दूसरी बात, यह जो साहचर्यवाद है यह अनुभव पर जोर देता है। किस पर जोर देता है? अनुभव पे। और यह अनुभववाद का ही परिवर्तित रूप है। जो ब्रिटिश काल में एक थ्योरी चली थी अनुभववाद, उसका ही परिवर्तित रूप है। साहचर्यवाद में दो विचारधाराएं चलती है, एक प्राचीन साहचर्यवाद, एक आधुनिक साहचर्यवाद। प्राचीन जो साहचर्यवाद है उसमें साहचर्यवाद की जो व्याख्या करते हैं, साहचर्य का मतलब है समानता, सामीप्यता और कारणता के जो नियम हैं उसके आधार पर प्राचीन साहचर्यवाद को सिद्ध किया जाता है, जिसमें प्रमुख नाम है अरस्तु, Plato, John Locke, David Hartley, Thomas Brown, John Stuart Mill और हर्बर्ट स्पेंसर। वहीं आधुनिक साहचर्यवाद उद्दीपक अनुक्रिया साहचर्य पर बल देता है दोस्तों, जिसमें इविंगहाउस, पावलोव और थॉर्नडाइक के नाम प्रमुख हैं। अब मुख्य बात यह है कि यहाँ एग्जाम में प्रश्न कैसे आता है। तो प्रश्न आता है कि प्राचीन साहचर्यवादी हैं तो तीन आधुनिक के नाम दे देंगे और एक इसका नाम दे देंगे। आधुनिक साहचर्यवादी है, तीन प्राचीन वालों के नाम दे देंगे, एक आधुनिक का नाम दे देंगे। तो इस प्रकार से दोस्तों आज हमने सात संप्रदाय पढ़े। सात संप्रदाय, पहला पढ़ा हमने संरचनावाद पढ़ा, कार्यात्मवाद पढ़ा, व्यवहारवाद पढ़ा, है ना, उसके बाद प्रयोजनवाद पढ़ा, साहचर्यवाद पढ़ा, प्रेरकीय पढ़ा। तो इस प्रकार से जो हमने मुख्य मुख्य जो संप्रदाय आज पढ़े हैं। अगले वाले लेक्चर में हम जो बचे हुए कुछ विचारधाराएं हैं, कुछ लक्ष्य जैसे संप्रदाय है, संज्ञानात्मक संप्रदाय है, मानवतावाद संप्रदाय है, है ना, समाज समाजमिति विचारधारा है, क्षेत्रवादी विचारधारा है, इन संबंध के संबंध में भी हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। एक और चीज़ दोस्तों, जो हमारा चैनल है, इस चैनल पर मैंने प्रत्येक टॉपिक के लिए जो टॉपिक वाइज प्लेलिस्ट बना रखी है। जैसे मनोविज्ञान के संबंध में हम पढ़ रहे हैं तो मनोविज्ञान की प्लेलिस्ट है। यदि हम फर्स्ट ग्रेड इंग्लिश के बारे में पढ़ रहे हैं तो फर्स्ट ग्रेड वाली प्लेलिस्ट अलग है, सेकंड ग्रेड की अलग है, स्पोकन इंग्लिश की अलग है, मतलब टॉपिक वाइज हमने प्लेलिस्ट बना रखी है। लिटरेचर का कोई टॉपिक है तो वो उसके अकॉर्डिंग उसकी प्लेलिस्ट में है। तो आप जा कर के अपने चैनल पर प्लेलिस्ट के माध्यम से भी टॉपिक को सर्च कर सकते हैं, जिसमें जैसे मनोविज्ञान वाली प्लेलिस्ट में जाएंगे तो पुराने जितने भी पार्ट बने हुए हैं वो सारे आप एक साथ पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, और I hope आप सभी को ये जो इम्पोर्टेंट बातें हैं समझ में आई होगी। हो सकता है आपको ये थोड़ा सा रटने जैसा लग रहा होगा, परंतु ये रटने का ही मैटर है, इसमें से प्रश्न बाहर नहीं जाता है। हर लाइन में यहाँ पर प्रश्न छिपा हुआ है, एक एक लाइन को ध्यानपूर्वक आपको पढ़ना है, और जो ध्यानपूर्वक पढ़ेगा तो सभी को पता है परिणाम क्या होगा। कृष्णा ने कहा है कर्मण्येवाधिकारस्ते ना फलेषु कदाचन, अर्थात आप कर्म करो, फल की इच्छा ना करो दोस्तों, आप बस पढ़ते जाओ पढ़ते जाओ पढ़ते जाओ, फल तो आपको मिल ही जाएगा। उस फल की चिंता आप क्यों करो, फल की चिंता तो जो गॉड है वो करेगा, उसको देना है फल तो। आप तो बस अपना काम करते रहो दोस्तों, और I hope बस आप बहुत जल्द सर्विस लगने वाले हो, बहुत जल्द अपने जीवन को सफल बनाने वाले हो। इसी आशा के साथ बस आज का लेक्चर यहीं ख़त्म करता हूँ। आने वाले लेक्चर के लिए थोड़ा सा इंतजार कीजिए, आपको मिलेगा।
धन्यवाद सभी को, गुड नाइट, बाय बाय।